चार राज्यों के विधानसभा चुनावों में बीजेपी को उम्मीद से ज्यादा सफलता मिली तो Congress के हाथ एक ही राज्य की सत्ता आई। लेकिन इस बीच Congress और बीजेपी का खेल बिगाड़ने का दावा करने वाली सपा और बसपा के सभी दावे हवा हवाई साबित हुए। जनता ने इन दल को पूरी तरह से नकार दिया है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में सपा और Congress का गठबंधन नहीं हो पाया तो Akhilesh Yadav ने Congress पर जमकर निशाना साधा। सपा की ओर से यहां तक कहा गया कि एमपी में हमारी ताकत का एहसास Congress को नहीं है। पार्टी ने इकहत्तर सीटों पर उम्मीदवार भी उतार दिए। सपा ने दावे तो बहुत किए थे, कहा था कि हर चुनाव में पार्टी को एमपी में सीटें मिली है, लेकिन सपा के दावे आज सामने आए, चुनाव परिणामों में सामने आ गए। पार्टी को सभी उम्मीदवारों को मिलाकर दो लाख वोट ही मिले। किसी भी सीट पर ऐसी स्थिति नहीं बनी कि सपा को मिलने वाला वोट ज्यादा प्रभाव छोड़ पाए। पार्टी खाता तक नहीं खोल पाई। दूसरी ओर बीएसपी की हालत तो और भी खराब दिखाई दे रही है। 2018 में बीएसपी को छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में दो दो और राजस्थान में छह सीटों पर जीत मिली थी। एग्जिट पोल में जब राजस्थान में किसी दल को बहुमत नहीं मिलने का दावा किया गया तो बीएसपी की ओर से खुद को किंग मेकर बताया जाने लगा, लेकिन जब चुनाव परिणाम आए तो राजस्थान के साथ मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी उसकी जमीन खिसक गई। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में पार्टी का खाता तक नहीं खुला। बीएसपी के बनने के बाद से ये पहला मौका था जब पार्टी का खाता मध्य प्रदेश में नहीं खुल पाया। दूसरी ओर राजस्थान में पार्टी की सीटें छह से घटकर दो रह गई है। चुनाव परिणामों ने एक बात साफ कर दी है कि वो अब क्षेत्रीय पार्टियों पर नहीं, राष्ट्रीय दलों पर भरोसा जताया है और इसी के चलते तेलंगाना में भी मतदाताओं ने बीआरएस को नकार दिया है। db live ki report.